अच्छा बेटा लास्ट टाइम हमने पढ़ा था डिस्टेंस टाइम ग्राफ जिसके अंदर हमने डिटेल से सारी टाइप्स देखी थी ग्राफ की और इसमें मैंने आपको स्लोप का समझाया था कि स्लोप का चीज होती है अब हमने बेटा देखना है कि स्पीड्ट टाइम ग्राफ का होता है अब बेटा जो भुंने बनेगा वह जब में आपको पताया था कि बेटा दो तरह की पॉसिबिलिटीज हो सकती है मोशन में या तो बोडी की मोशन यूनिफॉर्म हो सकती है या बोडी की मोशन विरियेबल हो सकती है अब वरियेबल मोशन का क्या मतलब है कि स्पीड में चेंज आ रहा है और जब चेंज ऑफ स्पीड ह acceleration कहा जाता है acceleration कहा होते है यह एकली change of speed अभी जो change of speed ही यह दो तरह के change आ सकता है body की motion में या तो change uniform हो सकता है तो अगर change uniform हो अज़िए इसका मतनलब है कि equal interval of time में equal change आ रहा है body की speed के अंदर तो इस case में जो acceleration होगी वो constant acceleration होगी और अगर equal interval of time में equal change नहीं आ रहा है speed के अंदर तो इस case में जो acceleration होगी वो variable acceleration होगी अब जो constant acceleration होती है वो दो तरह की हो सकती है positive acceleration भी constant acceleration हो सकती है और negative acceleration भी constant acceleration हो सकती है similarly valuable acceleration भी दो तरह की हो सकती है ये increasing acceleration भी हो सकती है और decreasing acceleration भी हो सकती है आपके बुक में बेटा फिलहाल हम देखेंगे कि uniform motion का graph क्या होता है और variable motion में हम देखेंगे कि constant acceleration का graph क्या होता है constant में हम ये देखेंगे कि positive acceleration का graph क्या होता है और negative acceleration का graph क्या होता है तो basically हमने यह एक, दो और यह तीन तरहां के graph आपकी बुकिस ले, बसके मताबिक हमने यह तीन graph ready करने है So इसे पहले देख़ो बेटा First case है कि अगर body uniform motion के साथ move कर रही है, constant speed के साथ move कर रही है सबसे पहले बेटा, इसका data set क्या बनेगा कि assume करो कि मेरे पास जब time 0 था तो body की speed थी, वो 4 meter per second थी 2 second के बाद भी speed 4 meter per second है, charge second के बाद भी 4 meter per second है 10 seconds के बाद भी speed same है, 4 meter per second है तो graph क्या बनेगा, graph में सबसे पहले बेटा, time आएगा x-axis है independent axis क्योंकि time एक independent variable है और velocity आएगी हमारे पास y-axis पे जोकि यह dependent variable है time 2 वो तो velocity हो गई, again 4 meter per second, 4 seconds के बाद फिर 4 meter per second, 6 के बाद, again 4 meter per second, 8 के बाद भी 4 है और 10 के बाद भी 4 meter per second है, तो मेरे पास अब यह जो graph बने है यह जो मेरे पास आए, एक straight line आया, which is parallel to time axis तो मेरे पास क्या आया, straight line parallel to time axis ठीक है, अच्छा बेटा, अब एक बात जो बड़ी ज़रूरी है वो यह है कि जो speed time graph है, speed or time, यह दो variables का graph है जहने कि दो variables को divide करेंगे, तो क्या आता है, acceleration इसका मतलब यह है, change of speed or time को divide करेंगे तो expression आता है इसका मतलब है, कि speed time graph से तो मुझे information मिलेगी, एक तो मिलेगी मुझे acceleration के बारे में ठीक है, और acceleration के information कैसे निकालते होते हैं, graph के जरी, graph के जरी कैसे information निकालते होते हैं, जब हम slope find करते हैं कि मैंने आपको last time भी बताया था, कि graph की curve होती है, उसके जरी information मिलती है, वो slope find करने के जरी मिलती है तो इसी वज़े से, इसकी information मेलेगी वो भी किसी भी line की slope की वज़े से मिलेगी ठीक है, तो इसके मतलब है कि जो velocity time के graph है, वो एक information जो मुझे दे रहा है, वो तो दे रहा है मुझे acceleration के बारे में और acceleration के information किस के जरी मिल रही है, मुझे, slope के जरी मिल रही है, that is change along y-axis divided by change along x-axis, ठीक है second information data जो मुझे मिलती होती है, इस graph के जरी होती है, distance covered by the body कि body ने इस motion के दुरान जब body की speed इतनी थी, time इतने पर इतनी speed है, 10 second तक body इसी speed से move करती रही है तो इस दुरान body ने distance कितना cover किया है, तो distance की information भी मुझे इस graph के दिर ही मिलती है, वो कैसे मिलती होती है by finding area under the graph, मतलब यह graph आया है, इसको मैं end point से perpendicular x axis पर draw करूँगा, तो यह area बनेगा इस चीज़ का, जो area होगा, वो area मुझे क्या बताएगा distance traveled by the body